नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको WhatsApp से जुड़ी हुई एक ऐसी जानकारी देने वाला हूं जिसके अंदर आप जान पाएंगे कि आप किसी दूसरे के WhatsApp ke status को अपने फ़ोन के अंदर कैसे कॉपी कर सकते हैं, कैसे उसके WhatsApp ke status को डाउनलोड कर सकते हैं, किस तरह आप दूसरे के status को अपने फ़ोन के status पर लगा सकते हैं। दोस्तों आप में से बहुत से लोग इस बारे में जानते होंगे, लेकिन अभी भी कई लोग ऐसे हैं जिनको ये नहीं पता कि WhatsApp पर किसी दूसरे के status को किस तरह से अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड किया जाता है और किस तरह से उसको अपने फ़ोन में status पर लगाया जाता है। तो चलिए इस जानकारी को हम उन्हीं लोगों के लिए बना रहे हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा देखिए, अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक भी कीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है और उसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल दूंगा। तो सबसे पहले आपको उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, लेकिन आप उसको पहले समझ लीजिए। यह है वो एप्लीकेशन, देखिए आपको अपनी स्क्रीन पर यह दिख रही है। तो ये आपको इंस्टॉल करने लिए है प्ले स्टोर से, लेकिन इसके अंदर करना क्या है, आपको कुछ ऐसी चीज़ें नहीं करनी। एक दो चीज़ अगर पूछता है तो उसको आपको अलाउ कर देना है, यानी कि ओके कर देना है। अब आप जैसे ही अपने WhatsApp पर किसी के भी status को देखेंगे, मान लीजिए मैं अपने WhatsApp पर इसको ओपन कर लेता हूँ, देखिए तो मैं कुछ चीज़ें यहाँ पर हाइड कर दूंगा जो भी मेरे पर्सनल कॉन्टैक्ट्स हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर status के ऊपर जाता हूँ और अब मैं जिसका भी status देखूंगा वो यहाँ पर मेरे फ़ोन के जो मैंने अभी आपको एप्लीकेशन दिखाई थी वो वहाँ पर जाकर सेव हो जाएगी। जैसे कि मैं एक status को ओपन यहाँ पर कर रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर ये एक status ओपन यहाँ पर कर लिया, ठीक है। अब हम वापस जाते हैं। अब मान लीजिए आपको किस तरह से यहाँ पर status मिलेगा। तो दोस्तों आपको अपने जो हमने एप्लीकेशन इंस्टॉल करी है उसके अंदर देखिए, जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको सारे जो भी आप status जो देखेंगे वो सारे status आपको अपने इस वाली एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऊपर एक ऑप्शन भी मिलेगा जिसके अंदर आपसे एक ऑप्शन भी पूछा जाएगा कि आप क्या यहाँ पर इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो दोस्तों आप वीडियो, फोटो और तीनों ही चीज़ के ऊपर यहाँ पर आप ओके करके रख दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक फ़िल्टर का ऑप्शन है, यहाँ पर फिल्टर पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ऑल status पे भी क्लिक कर सकते हैं। वीडियो इंस्टॉल करना चाहते हैं तो सिर्फ वीडियो पे भी टच करके रख सकते हैं, या आप सारी चीज़ों को ओके करके रख सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी के भी WhatsApp ke status को अपने फ़ोन के अंदर सेव कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।